सर्दी का असर बढ़ने के साथ बाजार में गर्म कपड़ों की बिक्री तेजी आई है। लॉकडाउन में चौपट हुआ कारोबार त्योहार का सीजन में अच्छा रहा, मगर अब सर्दी ने बाजार की रफ्तार और बढ़ा दी है। सोनी गारमेंट्स प्रोपराइटर जीतू सोनी ने बताया कि कड़ाके की सर्दी ने ठंडे पड़े कपड़ों के बाजार में गर्माहट ला दी है। आमतौर पर ठंड की खरीदारी अक्टूबर से शुरू हो जाती है, जो नवंबर में उच्चतम पर रहती है, लेकिन इस बार बीते दो माह में बाजार की रफ्तार औसत रही। सर्दी शुरू होते ही जब हाड़ कपाने वाली ठंड पड़ी तो गर्म कपड़े खरीदने के लिए लोग बाजारों में पहुंच रहे हैं। जीतू सोनी ने बताया कि जैसे जैसे पारे में गिरावट हो रही है, वही गर्म कपड़े आदि की बिक्री बढ़ गई है। सोनी ने कहा कि ऐसी उम्मीद नहीं थी कि बाजार में ग्राहकों की आमद बढ़ेगी। मौसम के हिसाब से ठंड का सिलसिला अभी जारी रहेगा, इसलिए लोगों ने गर्म कपड़ों की खरीदारी तेज कर दी है।